दोस्तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी न भूलें नमस्कार दोस्तो आपका हाद एक स्वागत है हमारे onlyairway.com के आज के इस वीडियो में दोस्तो आज का वीडियो शुरू करने से पहले आप से एक बार आग रहे कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने से आपको नए अब्डेट्स का पता लगता रहता है और दोस्तो लाइक और शेर भी जरू करें ताकि आपके साथ जो आपके मित्रगन हैं आपके टच में जो लोग हैं वो भी इन वीडियो से अपडेट रहें और इनका लाब ले सकें तो दोस्तो आईए बिना किसी देरी के शुरू करते हैं आज का टॉप है दोस्तो घुटनों और जोडों का दर्द काफी सामाने सी तकलीफ है जो कि बहुत लोगों को देखने को मिलता है और उमर बढ़ने के साथ ये प्रॉलम और ज़्यादा गंबीर होती जाती है तो ऐसे में हम अकसर पेंकिलर्स लेते हैं जो की और जानुकसान दाइक होते हैं तो प्राकरतिक तोर पे अर्वेद ने हम इसके लिए कुछ सामगरी बिताई है जो कि हम ले सकते हैं और उससे इसमें रहाद मिलती है तो ये मेडिसिन बनाना के लिए दोस्तों देख लेते हैं सामगरी क्या है संत्रे का रस एक कप, एक कप पानी, दालची नी एक स्टिक यानि की एक इंच डिडेंच के असपस हो जाएगी और कटा हूँ अनानास दो कप, शैद स्वात के अनुसार, आदा कप कुटेवे बदाम और जो का दलिया एक कप और इसको तयार करने की विदी इस तरह से है एक बरतन में जो का दलिया और पानी मिलाएं और कुछ मिन्ट तक काग पर पकाएं जब भी पक जाए तो इसे ठंडा होने के लिए छोड़ दें और फिर सारी सामगरी एक ब्लेंडर में डाल कर अच्छी रसे मिक्स कर लें और थोड़ा हलका करने के लिए इसमें थोड़ा पानी मिला सकते हैं इस मिशन को हरोज इसमाल करें दर्द गायब हो जाना चाहिए और आपके जोड और मजबूत हो जाने चाहिए और इसी सेवन विदी इस तरह से है सुबह खाली पेट आपने इसका सेवन करना है और भोज़न कम से कम जब करने हैं उसे दो गंटे पहले करना है और इसके सेवन के बाद में दो गंटे तक कुछ भी नहीं खाना पीना है आदे गंटे के बाद गुंगना या गरम पानी पी सकते हैं तो इसको करने से आपको अच्छे लाब मिलने चाहिए और जोड़ों के दर्थ में रहात मिलनी चाहिए तो दोस्तों ये इनफर्मेशन डिटेल में और वेबसेट onlyairway.com पर अवेलेवल है आप महाँ जाकर के डिटेल में देख सकते हैं लिंक आपको description ने दे दिया गया है तो आप जरूर विजिट करें और इसका लाब लें और आपको फीड़बेक के कमेंट्स आदी हैं तो आप हमसा जूरू शेयर करें